नमस्कार दोस्तों, दोस्तों साल 2023 का दूसरा चंदर ग्रहन बहुत ही जल लगने वाला है साल का दूसरा सुरिय ग्रहन समाप्त होने के बाद अब साल का दूसरा चंदर ग्रहन लगेगा लेकिन इस चंद्रग्रहन के तारीख और समय को लेकर लोगों के मन में बहुत सारी दुविधा है जहां कुछ जगों पर ग्रहन की तारीख 28 अक्टूबर बताई जा रही है तो वहीं पर कुछ जगों पर ग्रहन 29 अक्टूबर को बताया जा रहा है वहीं पर इसके समय में भी अंतर है कुछ जगों पर बताया जा रहा है ग्रहन 28 अक्टूबर की रात 11 बज कर 31 मिनट से सुरू होगा तो कहीं कहीं यह बताया जा रहा है ग्रहन 29 अक्टूबर की रात 1 बज कर 8 मिनट से ग्रहन सुरू होगा तो आखिर ग्रहन कब सुरू होने वाला है और ग्रहन का तारीख क्या है इन सभी के बारे में हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें दोस्तों वीडियो सुरू करें उससे पहले कमेंट में ओम नमसिवय अवस्य लिखें दोस्तों साल का दूसरा चंद्रग्रहन एक उपचाया चंद्रग्रहन होगा यह ग्रहन आस्विन माह के सुकल पक्च पूर्णिमा तिति पर लगने वाला है ग्रहन यूरोप, एसिया, अस माने होगा, यानि कि चंद्रग्रहन शुरू होने से नो घंटे पहले से ही सुतक काल शुरू हो जाएगा, दोस्तों सुतक काल के दोरान देश भर के तमाम मंदिरों के कपाट बंद कर दिये जाते हैं, इस दोरान सभी परकार के सुबकामों की मनाई होती है, ऐसे में यदि आपको ग्रहन का सही समय पता है, तो आप उसमें से नो घंटे घटा करके सुतक काल का समय निकाल सकते हैं, दोस्तों साल का दूसरा चंद्रग्रहन वैसे तो 28 अक्टूबर की रात 11 बज कर 31 मिनट से सुरू हो जाएगा, लेकिन आपको बता दे कि भारत में यह ग्रहन 28 अक् अक्टूबर की रात 1 बज कर 8 मिनट से सुरू हो रहा है, क्यूंकि दोस्तों 12 बजे के बाद डेट बदल जाता है, इसी वजह से कई जगों पर 29 अक्टूबर लिख दिया गया है, भारत में इसका समय 28 अक्टूबर के रात 1 बज कर 8 मिनट से है, यह ग्रहन करीब 2 घंटे च 15 मिनट पर होगा,